दोस्तों, साहेब के मित्र पर अब बड़ा खुलासा होने वाला है। साहेब के मित्र की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। साहेब ने अभी तक क्या-क्या छिपाया है वो सब अब देश के सामने बहुत जल्द आने वाला है। SEBI प्रमुख माधवी बुच को संसदीय समिति ने तलब कर लिया है। माधवी बुच क्या-क्या खोलेंगी राज, ये सब अब देश के सामने बहुत जल्द आने वाला है। मोदी सरकार ने कब और कितने पैसे मित्र के माफ किए, अब इसका भी सारा राज खुलने वाला है। अडानी ग्रुप ऑफ कंपनीज के खिलाफ आरोपों की जांच में SEBI की निष्पक्ष कार्य प्रणाली पर सवाल होने जा रहा है और ये पहली बार होगा। और क्या-क्या राज खोलेंगी SEBI प्रमुख माधवी बुच, वीडियो में हमारे साथ जुड़े रहिए। और जिस तरीके से साहेब ने मित्र को बचाने के लिए लगातार संसद की कार्यवाही को स्थगित कराया, दोनों सदनों की कार्रवाई नहीं हो पा रही थी। जब जब विपक्ष सवाल कर रहा था तब तब साहेब अपने मित्र को बचाने के लिए सदन की कार्रवाई स्थगित करा दे रहे थे। तो क्या अब उस पर भी राज खुलेगा और मित्र की सारी कुंडली बाहर निकलकर देशवासियों के सामने आने वाली है? स्वागत है आप सभी का DeshNeeti में, मैं असरार अहमद।
DeshNeeti, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
हिंडनबर्ग द्वारा लगाए गए आरोपों के बाद कांग्रेस ने भी माधवी बुच और उनके पति के खिलाफ सवाल उठाए थे और उनके इस्तीफे की मांग भी की थी। कांग्रेस ने हिंडनबर्ग की रिपोर्ट को आधार बनाकर आरोप लगाया कि SEBI ने अडानी ग्रुप के खिलाफ कोई प्रभावी कार्रवाई नहीं की है। संसदीय निगरानी रखने वाली लोक लेखा समिति पीएसी ने SEBI की अध्यक्ष माधवी पुरी बुच के साथ और अन्य अधिकारियों को 24 अक्टूबर को उसके सामने पेश होने के लिए कहा है। यह समिति SEBI, वित्त मंत्रालय और टीआरएआई के टॉप अधिकारियों को तलब कर रही है। दोस्तों, यह पहली बार होने जा रहा है। पीएसी अमेरिकी शॉर्ट सेलर हिंडनबर्ग रिसर्च द्वारा बुच के खिलाफ लगाए गए आरोपों से संबंधित सवाल पूछेगी। जिस तरीके से अडानी ग्रुप ने उस रिपोर्ट को झूठा और भ्रामक बताया था, अब उसका भी भांडा फूटने वाला है। हिंडनबर्ग रिसर्च के अडानी समूह पर लगे आरोपों की संसदीय जांच के लिए विपक्ष ने लगातार मांग की थी, लेकिन सरकार ने नहीं सुनी। रिपोर्ट में कहा गया था कि बुच और उनके पति धवल बुच की अडानी की कंपनियों में हिस्सेदारी है, तो वो कैसे जांच कर सकते हैं। विपक्ष का कहना था कि इन हालात में SEBI किस तरह अडानी समूह के खिलाफ निष्पक्ष जांच करेगा, ये सवाल के घेरे में है। नेता विपक्ष राहुल गांधी ने कई बार अडानी और SEBI प्रमुख के बारे में सरकार से सवाल पूछा था, लेकिन सरकार के पास इसका कोई भी जवाब नहीं था, तो जवाब कहां से दिया जाता, क्योंकि साहेब तो अपने मित्र को बचाने में लगे थे कि जिस तरीके से जो आरोप लगाया जा रहा था और उस समय दोनों सदनों की कार्रवाई भी चल रही थी। जब जब विपक्ष ने सवाल पूछा तो साहेब अपने मित्र को बचाने के लिए सदन की कार्रवाई स्थगित करा दे रहे थे। लेकिन अब पीएसी ने SEBI प्रमुख माधवी बुच को तलब कर लिया है, तो क्या अब सारे राज खुलने वाले हैं कि जिस तरीके से सारे राज पर पर्दादारी की कोशिश की जा रही थी, अब वो एक एक परतें खुलकर देश के सामने आने वाली हैं। तो क्या अब साहेब के मित्र बच पाएंगे या SEBI प्रमुख सब कुछ सच उगलने जा रही हैं? क्योंकि पीएसी की अध्यक्षता कांग्रेस के वरिष्ठ नेता केसी वेणुगोपाल कर रहे हैं। तो क्या अब ये कहा जा सकता है कि सारा खेल अडानी ग्रुप का सामने आने वाला है और साहेब की जो मित्रता है अब उसका भी राज देशवासियों के सामने खुल जाएगा कि जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने साहेब पर लुटाते चले जा रहे हैं, कभी उनका कर्जा माफ किया जा रहा है तो कभी कोई प्रोजेक्ट उनके हवाले कर दिया जा रहा है, तो कभी कोई दूसरा एयरपोर्ट लीज पर दे दिया जा रहा है अडानी ग्रुप को। उसके बाद जो आरोप लगे उन आरोपों को खंडन किया गया और कहा गया कि ऐसा कुछ भी नहीं है। तो क्या अब जब SEBI प्रमुख को बुलाया गया है तो क्या इन सारे आरोपों से पर्दा उठेगा और जिस तरीके से इन सारी चीज़ों को छिपाने की कोशिश की जा रही थी अब वो देशवासियों के सामने आएगी और भी क्या कुछ छपा है और क्या कुछ कहा जा रहा है हम वो भी जानने की कोशिश करेंगे। देखिए, SEBI प्रमुख माधवी बुच 24 अक्टूबर को संसदीय समिति के सामने तलब होंगी। संसद की लोक लेखा समिति ने 24 अक्टूबर को SEBI प्रमुख माधवी पुरी बुच और अन्य अधिकारियों को पूछताछ के लिए तलब किया है। तो अब सबसे बड़ा सवाल यही है कि क्या ये समिति अडानी समूह की जांच को लेकर क्या सवाल कर सकती है और किस तरह के सवाल करेगी, ये एक बड़ा सवाल है। पीएसी की विपक्षी सदस्यों ने जहां बुच को बुलाने की मांग की थी, वहीं भाजपा सदस्यों ने आपत्ति जताते हुए कहा था कि पीएसी SEBI या किसी अन्य नियामक संस्था के प्रदर्शन की समीक्षा तभी कर सकती है जब संसद द्वारा दिए गए वित्त का दुरुपयोग किया गया हो। भाजपा सूत्रों का यह भी कहना है कि लगाए गए आरोप SEBI के खिलाफ हैं नहीं हैं, बल्कि एक व्यक्ति के खिलाफ थे। तो आप अंदाजा लगाइए कि पीएसी के जो सदस्य हैं, जो विपक्ष के हैं, वो चाहते हैं कि SEBI प्रमुख यहां पर आएं, लेकिन जो भाजपा के सदस्य हैं वो नहीं चाह रहे हैं कि SEBI प्रमुख यहां आएं। तो इससे ये सवाल खड़ा हो रहा है कि क्या साहेब के मित्र पर बहुत कुछ राज खुलने वाला है? क्या SEBI प्रमुख अब सब कुछ उगलने जा रही हैं देशवासियों के सामने कि जब उनसे सवाल किया जाएगा और जिसकी अध्यक्षता कांग्रेस के वरिष्ठ नेता केसी वेणुगोपाल कर रहे हैं। तो ये एक बड़ा सवाल है कि विपक्ष जिसकी मांग कर रहा था और लगातार ये मांग की जा रही थी, जैसे ही हिंडनबर्ग रिपोर्ट सामने आई थी उसके बाद से ही कि इस मामले की निष्पक्ष जांच की जाए और किस तरीके से SEBI प्रमुख जो आरोप लगा था उस पर जांच नहीं कर पाई। SEBI प्रमुख की खुद हिस्सेदारी अडानी ग्रुप ऑफ कंपनीज में थी, तो वो भी सवाल किया जा रहा था कि जब वो खुद हिस्सेदार हैं तो फिर निष्पक्ष जांच कैसे होगी। सरकार से कहा जा रहा था कि किसी और से जांच कराई जाए, लेकिन सरकार ने सदन, दोनों सदनों की कार्रवाई को स्थगित करा दे रही थी और संसद में सांसदों को बोलने तक नहीं दिया जा रहा था। तो अब उसी तरीके से जब उनको बुलाया जा रहा है तो पीएसी के जो भाजपा के सदस्य हैं वो नहीं चाहते हैं कि SEBI प्रमुख यहां पर आकर जवाब दें, क्योंकि साहब के राज खुलने वाले हैं। और ये जो बैठक हो रही है और जिसमें SEBI प्रमुख को बुलाया गया है, उस पर भी ये सवाल हो रहा है कि जब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई है और उस बीच ये बैठक हो रही है तो और क्या कुछ राज खुलने वाला है, हम वो भी जानेंगे। हिंडनबर्ग के आरोपों के बीच बैठक, गौरतलब है प्रमुख संसदीय पैनल की यह बैठक ऐसे समय में हो रही है जबकि SEBI चीफ माधवी पुरी बुच और उनके पति धवल बुच को लेकर अमेरिकी शॉर्ट सेलर हिंडनबर्ग ने अरबपति गौतम अडानी के नेतृत्व वाले अडानी ग्रुप के साथ कथित संबंधों को लेकर गंभीर आरोप लगाए गए हैं। और हिंडनबर्ग ने बीते साल की शुरुआत में गौतम अडानी और उनकी कंपनी पर भी निशाना साधा था और एक रिसर्च पब्लिश की थी, जिसके बाद अडानी ग्रुप को बड़ा नुकसान हुआ था। जब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई थी तो SEBI प्रमुख ने भी इन आरोपों का खंडन किया था और सिरे से इसको नकार दिया था। तो क्या अब जब पीएसी बुला रही है उनके सामने क्या कुछ SEBI प्रमुख बोलेंगी, क्योंकि जो आरोप लगा था उस आरोप को वो खारिज कर चुकी हैं पहले से। तो जिस तरीके से हिस्सेदारी की बात आई थी, लगातार विपक्ष कह रहा था कि इसकी जांच होनी चाहिए, तो जब हिस्सेदारी है तो जांच कैसे होगी, तो क्या अब उस पर भी राज खुलेगा? तो दोस्तों इस पूरे मामले पर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है कि जिस तरीके से जब से ये आरोप लग रहा था उसके बाद से ही सरकार बैकफुट पर थी, अडानी ग्रुप ने भी इसका खंडन किया और सरकार भी लगातार ये कहती रही कि ऐसा कुछ भी नहीं है, जो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में है उसका कहीं भी ऐसा कुछ लेना देना नहीं है। लेकिन अब SEBI प्रमुख को तलब कर लिया गया है। अब जब दूसरी रिपोर्ट हिंडनबर्ग की आई थी तो उसमें डायरेक्ट हिंडनबर्ग रिपोर्ट ने यह खुलासा किया था और सीधे तौर पर SEBI प्रमुख पर यह आरोप लगाया था कि इनकी भी हिस्सेदारी अडानी ग्रुप ऑफ कंपनीज में है। तो उसके बाद से यह सवाल किया जा रहा था कि आखिर अब जांच कैसे होगी। जो जांच SEBI प्रमुख को दी गई है वो जब इनकी खुद वहां पर मिली भगत है तो अब जांच कैसे हो सकती है। तो आप क्या सोचते हैं, क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने मित्र को बचाने के लिए तमाम चीजें कर रहे थे, लेकिन पीएसी ने अब तलब कर लिया है तो बड़े-बड़े अधिकारी भी उसमें आ रहे हैं और SEBI चीफ को भी बुलाया गया है। 24 अक्टूबर की तारीख तय की गई है कि 24 अक्टूबर को आपको आना ही होगा और जो सवाल, जो आरोप हैं उसका जवाब आपको देना होगा। तो इस पूरे मामले पर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए DeshNeeti. धन्यवाद।